अगर आपको पता चलता रहे कि आगे क्या होने वाला है फ्यूचर आप देख सको और इसमें आपको पता चले कि आप मनने वाले हो क्या टाइम ट्रैवल से आप अपनी फेट चेंज कर सकोगे इस एक interesting concept के साथ आज की मुवी वोली शनाती है एक time travel science fiction मुवी है आपकी किस्वत में जो है क्या ही आप change कर सकते हो यही एक thought को explore करती है यह मुवी आपके life में भी कुछ सोचने के लिए आपको मजबूर करकर जाती है तो चलिए शुरू करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमें हमारा main character James दीखता है James के apartment पर एक गुंडे जैसा उसका ही homeowner आता है James ने बहुत सारे मेहनों से पैसे नहीं दिये होते है तो इससे वो पैसे मांगता है James कहता है आज दिन खत्म होने से पहले पूरे पैसे में तुम्हारे चुकते करतोंगा इसके बाद James हमसे बात करने लग जाता है यह हमसे कहता है कि मैं आगे का कुछ ना कुछ तो देख सकता हूँ इससे जादा कुछ मालूम नहीं पड़ता पर इसके बाद थोड़ सा 10-15 मिनिट तक क्या होने वाला है यह उसे समझ में आने लग जाता है थोड़ी सी वीजन से से आती है यह हमसे कहता है कि यह कौन्टनम विजिस की थेरी है अलग-अलग टाइम की फ्रिक्वेंसी में एक रिपल इफेक्ट आता है इसी वज़े से यह कुछ भी देख सकता है एक simple language में कहता है कि मेरे जो antenna है यह बहुत strong है जेम्स फिर हमें एक बार में आता हुआ दिखता है वहाँ से वो bottle लेता है और स्ट्रीट में आता है स्ट्रीट में आने के बाद उसे फिर से एक vision आती है इस vision में उसे देखता है कि उसे बहुत सारे पैसे अब मिलने वाले है एक wallet से पैसे निकाल रहा होता है अब जेम्स देखने लग जाता है स्ट्रीट पर खाऊ उसके साथ ही हो सकता है यह देख रहा होता है आगे चलता है तो उसे मालूम पढ़ता है जेम्स फिर यह दोनों को कंट्रोल करने कोशिश करता है जेम्स वाला लटका तो नीचे ही ज़ाता है जेम्स जमिन पर पढ जाता है तो जेम्स की दारू की बॉटल लेकर वो बड़ा सा आदमी वहाँ से चला जाता है इसके बाद James को मालू होता है कि जो आदमी था, इसका wallet नीचे गिर गया है यही पैसे इसे मिले थे, यह उसकी vision थी जिस लटकी को आदमी छेड रहा था, इसका नाम Angela था यह हमारी next man character है James के नाक से खोना आ रहा होता है तो Angela उसे टिशू वे पर दे दिया उससे पूछते है, क्यों तुमने मुझे help की James को से कहता है, कि मुझे लगता है कही मैंने तुम्हें देखा है Angela इस पर believe नहीं करती यह कही थी है, कि line यह थोड़ी भी original नहीं है James बोलता है, कि मैं सचूज में seriously कह रहा हूँ James को vision आई हुए होती है जिसमें वो Angela के साथ है उसके साथ वो हस रहा है उसके साथ वो घूम फिर रहा है यह सब उसे इस vision में दिखी हुए होती है James जब Angela से बात कर रहा होता है तब और उसका एक friend आजाता है इसका नाम होता है Sal Sal अभी अभी अपने friend Terry के साथ जेल से बाहर आये होता है अब वो James से मिलता है James भी इसे देख कर बहुत ही खुश होता है यह James से पूछता है कि क्या तुम अब काम नहीं कर रहे हो James जोता है illegal कामों के लिए उसे बुलाया जाता है अब Sal James से कहता है कि बॉस ने तुम्हें बुलवाया है यह जो बॉस है इसका नाम होता है Ray तो Ray के पास अब इन दोनों को जाना होता है Angela ने James को कहा होता है कि वो अब drive करने वाली है तो James जाते वक्त Angela को कहकर जाता है अब तुम drive से कुछ फुरसत लो तुम यही आसपास रहता हो हम दोनों hangout कर सकते है Angela वी इस पर वो सोचे कि एसा कहती है और इसके बाद James चला जाता है और यह दिखता है कि James उसके बॉस के आ गया है James का बॉस Ray यह कारपेट सेल वगरा करने के उसके फैक्क्रीज होती है इसके बैकेंड में वो कोकेन वगरा सेल करता है James को Ray अपने ओफिस में इन्वाइट वगरा करता है और यहाद James, Ray, Sal और उसका फ्रेंटेरी यह सब लोग होते है Ray फिर James को उसका काम बताता है Ray को बता होता है कि James को वीजन आती है Ray उसे पुछता है कि तुमारी वीजन इसके बारे में तुम्हें क्या कह रही है James को जो वीजन आती है यह अच्छी नहीं होती फिर भी James कहता है कि मुझे अब दिकरा है कि यह हैंड आउट हो चुका है यानि कि deal successful हो चुकी है Ray पर खोश हो जाता है अब James यह diamonds लेकर यहाँ से चला जाता है Next year में दिखता है कि James अपने घर पर होता है वह आपर Angela आती है Angela उसे कहती है कि वह आदमी तुमारी बाटल लेकर गया था उसके लिए इसने beer लाई होई होती है इसी बुश्ती है कि क्या हम hangout कर सकते है James भी इसके लिए मान जाता है Angela को इसका shower यूज करना होता है यह बहुत दिनों से road पर होती है और इसे नहाना होता है Angela James का घर देखती है James के घर पर एक board होता है जो दर बहुत सारी चीज़े लिखी होती है James को हमेशा जो vision आती है इसके बारे में वो लिखता रहता है Angela James के parents की भी एक photo देखती है James कहता है कि मेरे foster parents है इस photo में Elliot होता है जिसने James को गोद लिया था इसके बाद Angela और James टारेस पर hangout कर रहे है यह हमें लिखता है James Angela के parents के बारे में पोच्छता है इसके बाद यह दोनों घर में आ चाते है इन दोनों का plan अब हुआ है यह उनका जो boss hair है इसे वो double cross करने वाले है डाइमंड्स और James से ले लेंगे और वहाँ से फरार हो जाएंगे श्याल अपने friend Terry को कहा रहा होता है कि अंदर जा और वो लेकर आओ पर किसी को तुम्हें इंजोर नहीं करना है Terry अभी अभी जेल से चुटा है वो कहा रहा होता है कि लाइफ में एक बार मेरे साथ कुछना कुछ तो सही हो जाए डाइमना गुर से मिल गए तो यह अच्छी लाइफ जी सकता है इसके पीछे इसका एक स्ट्रॉंग मोटिवेशन होता है जेम्स जब घर पर आता है तो उसे और एक वीजन आती है इस वीजन में वो मर चुका है और कहा वो मर रहा है यह सब उसे दिख जाता है इसका बात दर्वाजा कोई खोल रहा है जेम्स को दिखता है जेम्स जर जाता है एंजला के पास जाता है एंजला बात्रूम में होती है तो कबड़े बहनती है और इसके बाएद दोनों खिड़के से बाहर निकल जाते है ये भागते भागते अपनी गाड़ी तक आ जाते है सैल और टेरी इतनी जल्दी इनका पीछा नहीं कर पाते गाड़ी में James उसके पास जो डायमन होते है इसे वो चेक करता है एंजला उसे बश्ती है कि डायमन्स क्या है James को इसके बाद और एक विजन आ जाती है वो अब कहा जाने वाला है कि सुर मोटेल पर रुकने वाला है और उसे स्टीट साइन दिखता है एंजला उसे कहती है तुम कहा चले गए थे तुम जोना उट हो चुके थे James को उसने पहले भी होता हुआ दिखा है James कहता है मैंने तुम बताया तुम बिलिव नहीं करोगी James को विजन में इसके पास अब पुलिस आने वाला है यह उसे दिखता है James एंजला को गाड़ी रोकने के लिए गयता है James कहता है कि यह जो पुलिस है अब हमारी कार के बारे में इंक्वाइरी करेगा पुलिस फिर वाहता है और जो उसने कहा था यही होता है एंजला फिर James से पुछते है कि यह कैसे हो गया तुम मुझे क्या कुछ बता नहीं रहे हो हमारे साथ जो भी सब हो रहा है और वहाँ एक लॉक करता है इसमें James अपने डाइमंड छिपा देता है इसके बाद यह डिनर करने के लिए एक रेस्टार्न में आ जाते है एंजला फिर James से पुछती है कब तुम्हें वीजन्स आना स्टार्ट हो गया था James कहता है कि मैं जब साथ साल का था मेरी मदर मरने वाली थी तुम्हें दो मैने पहले से पता था एंजला पुछती है कि क्या तुम्हें अपनी मदर को सेव करने का ट्राय किया था James कहता है कि तभी मुझे मालूम नहीं था इन सब वीजन्स का मिनिंग क्या है यह मुझे उसके बात पता चला था James कहता है कि मैंने इसके बहुत चेंज करने कोशिश की है मेरे साथ जो होने वाला है यह जो वीजन्स होती है यह हमेशा से सही होती है अब मुझे पता चल चुका है हमारे लाइफ में हमारे साथ जो होता है यह सब फिक्स्ट है हम इसे चेंज नहीं कर सकते एंजला एक अलग बिलिव पे चलती है उसे लगता है कि अपनी लाइफ हो खोच चूज़ करती है यह फिर कहती है कि मेरे साथ जो सब हुआ था इसका बच्पन भी बहुत इकटिया था क्या यह सब फेटेड था जेम्स उसे समझाने के लिए कहता है कि हमारे पास यह जो मूमेंट है यही सिर्फ है इसे हम सीच कर सकते है इस मूमेंट में हम जी सकते है टाइम ट्रैवल की स्टोरी में एक लिप्टा हुआ सच हमें इस मूवी में पता चलता है इसके बाद हम देखते हैं कि एंजलो और जेम्स अपने मॉडल पर आ जाते हैं जब वो अंदर आते हैं तब उनके हीरे गायव होते हैं आप जेम्स अपने बॉस के पास नहीं जा सकता उसे बता नहीं सकता कि उसकी आदमी ने उसे डबल क्रॉस करने के कोशिश की थी था पुछना कोश'M तो कर पड़े हैं उसे पूछता है कि क्यो तुम यहां साथ क्या हुआ है तो अच्छे से अगर तुम डिसीजंस लोगे तुम यह चेंज कर पाओगे पर इलियाट का बिलिफो फाँ होता है कि वह चेंज नहीं कर पाएगा इलेट फिर उससे पुछता है कि कहा तुम मरने वाले हो, क्या ये होने वाला है जेम्स इस घर को देखता है तो उससे पता चलता है कि यही घर है जहाँ वो मरने वाला है इलिएट जेम्स को कहता है कि अभी के अभी तुम्हें यहां से निकल जाओ अगर निकल गए तुम्हें कोई भी प्रॉल्लम ने आएगी जेम्स यह मानने के लिए रेड़ी नहीं होता जेम्स बाहर जाकर स्मोक करने लग जाता है एंजला एक घर देखने लग जाती है जेम्स बाशन से पेंटिंग्स बनाता था इस पेंटिंग्स में उसे एंजला भी दिखती है इस पेंटिंग्स में एंजला को उसकी ड्राइंग दिखती है एंजला फिर बाहर आती है उसे पूछती है क्या तुम्हें पता था कि मैं इसका पार्ट हूँ जैमस कहता है कि तब मैं छोटा था तब मुझे कैसे पता हो सकता है एंजला जैमस को कहती है कि पहली बार जब हम स्ट्रीट में मिले तब मुझे लगा था कि हम दोनों एक दूसरे के लिए फेटेड है तुमने बोला था कि तुम्हें लगता है कि तुमने मुझे गई देखा है मुझे भी ऐसा है लगा था एंजला उसे कहती ही कि हमें ट्राय करना चाहिए इस फेट को चेंज करने के लिए अंजला फे जेम्स को किस करती है और इसे कहती ही कि चलो यहाँ से हम निकल पड़ते हैं यह दोनों जब जा रहे होते तमिहां में दिखता है कि रे सैल और टेरी यह सब यहाँ आ चुके है अब जेम्स का बोस रे इस पर बहुत ही चीड गया था है रे जेम्स को कहता है कि क्या तुम मुझे डबल क्रोस कर रहे थे यह डायमंड तुमारे नहीं है यह तुम मेरे भी नहीं है मैं सिर्फ इसकी डील कर रहा था गर मेरे पास यह डायमंड नहीं होंगे तो लोग मुझे भी मार देंगे James कहता है कि मेरे पास diamond है पर किसे ने वो चोरी कर लिये है Ray James को बहुत ही मारने लग जाता है Angela कहे रहे होती किसी कुछ भी मालूप नहीं है कि सब कुछ सच कह रहा है Ray फिर Angela को पकड़ लेता है Ray अपने अदमियों से कहता है कि James और Elliot को नीचे जाकर burn कर कराओ नीचे फिर स्टोरों में James और Elliot को burn कर दिया जाता है Ray फिर Angela से बात करती हो में दिखता है तो कहता है कि तुम जब इसके life में आई तब से सब change हो गया है James ने कभी मुझे double cross करने की कोशिश नहीं किया मुझे मालूम है कि तुम जानती हो कि diamond कहा है Ray अपने आदमियों को पुरा house चानने की order देता है Ray जब Angela से बात कर रहा होता है तो ये बाहर उसे खुश सुनाई देता है अपने आदमी Terry को बाहर भेजता है Terry जब ये चेक कर रहा होता है तो Terry की आवाज ही नहीं आती Ray जब एक खिड़की से देख रहा होता है तो खिड़की पर गोली चलती है Ray अप सावदान हो जाता है Ray को लगता है कि जिन आदमियों से इसने diamond ली थे उसे मारने के लिए आया है Ray जब इन सब में disturb होता है तो Angela एक knife लेती है Snipe से Ray को मारने वाली होती है तभी और एक gunshot हमें सुनाई देता है Angela अब इस पर war करती है पर Ray एक पेंचान लेता है अपनी gun से Angela को मार देता है James basement ने होता है और ये सब सुन रहा होता है Angela की cheek उसे सुनाई देती है यही रोने लग जाता है यहाँ पर Elliot भी होता है Elliot James को कहता है कि बहुत सारी जिज़े तुम्हें मालूम नहीं है एक वो injection लेता है और James को लगा देता है injection लगा दे होए Elliot उसे कहता है कि इन सब का absence बनने लग जाएगा कास में तुम्हें ये सब समझा बाता तुम्हें सब कुछ समझी जाएगा ये injection जब James को लगता है तो time travel करकर वो past में Elliot के ही apartment में आ जाता है ये 1984 का period है James को जब syrup के बारे में Elliot को कहता है तो Elliot को बिलिव नहीं होता Elliot फिर इस सब syrup के बारे में उसे सब को समझाता है Elliot एक scientist था ये एक syrup पे काम कर रहा था ये जो syrup था ये चुहे पर इन्होंने test किया था ये जब इन्होंने test किया तो ये चुहा time travel करकर अलग time में चला गया था जब वापस आया तब उसे मालूम था कि उसके साथ next क्या होने वाला है James विर पूछता है कि क्या मैं तुम्हारे experiment का part था क्या इसलिए तुमने मुझे गोद लिया था Elliot कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है तुम मुझे future से मिलने के लिए आये थे और तुमने मुझे बोला था कि मुझे तुमारे छोटे self को ढूणना है इसलिए Elliot ने छोटे James को ढूणना था और उसे उसने गोद ले लिया था यहाँ फिर हमें दिखता है कि छोटा James वहाँ आ चुका है Elliot उसे चुलाने के लिए नीचे ले कर जाता है James विर पूछता है कि मुझे लगता है कि इस आत्मी को मैंने कही देखा है मैं मेरे सपने में इसी दिखता हूँ Elliot उसे कहता है कि इस प्रेजर में तुम जीओ यही तुमारी लाइफ है यह कहे कर उसे सुला कर अफ यूचर के James के पास सुआ चाता है अब जब James Elliot से बात कर रहाता है तो उससे पता चल जाता है कि बचपन से उसे जो सब वीजन्स आ रही थी यह उसकी मिमरीज थी इसने टाइम ट्रावल किया था इसी वज़े से एक साइड एफेक्ट उसे बचपन से सब कुछ याद आता रहता था पर James के फिर याद आता है कि उसे हमेशा से लगता था कि वो कुछ भी चेंज नहीं कर पाएगा उसने देखा था कि वो मरने वारा है पर ऐसा नहीं हुआ James के प्लेस पर Angela ही मर गई है James फिर कहता है कि हम इसे बदल सकते है हमें इसे ट्राइ करना चाहिए इलिट भी मानता था कि वो चेंज नहीं कर सकता पर James को अब पूरी तरीके से Angela को बचाने के लिए ट्राइ करना है इलिट फिर उसे फिर से सिरफ देता है और कहता है कि जादा तुमें इसी यूज मत करो और हमें इस अपरेजन में रहना बना तुमें तकलिफ हो सकती है James फिर अपने माइंट से डिसार्ड करता है कि वो उसे कहा जाना है और वहाँ पहुच जाता है ये अब अपने अपर्मेंट पर आता है सैल और उसका फ्रेंड ये दोनों अब उसे लूटने के लिए आने वाले है ये अब होने वाला है James उसके apartment में होता है और वहीं छिप जाता है जब Derry इसके apartment में घुशता है तो अब उन्हें डिस्टाइक करनी के लिए ये Cell के पास जाता है और Cell के से fight लेता है ये Cell को भगाता है और एक जगा पर ये छिप जाता है Cell और Derry ये दोनों इसके पीछे लग जाते है एक जगा पर आकर James अपने आपको इंजेक कर लेता है और फिर से time travel कर लेता है हमने movie में firstly देखा था कि Angela और James पहले बार जब apartment से भाग रहे थे तो वो एक्चुन में भाग गए थे इनका किसे ने पीछा नहीं किया था अब मैं पता चला है कि वहाँ दूसरा future वाला James था इसने उने वहाँ से भागने में मदद की थी अब मैं दीखता है कि James जो है ये time travel करकर mortal की हाथ चुका है जब वो बिचले जगा से भाग रहा था तो model की जो keys थी ये उसके गूम हो चुकी थी ये Sal को और Terry को मिल चुकी थी जब James अपने hotel तक पोचता है तो वहाँ उसे Sal और Terry भी मिल जाते है इसके keys इनके पास होती है Sal अब James को convince करने कोशिश करता है वो कहता है अगर तुम हमारे pen में शामिल हो जाओगे तुम्हें कोच भी वरी करने के ज़रूद नहीं पड़ेगी तुम्हें directly में पैसे नहीं दे सकता पर तुम्हें hero का कुछ पाट दे सकता हो ये बहुत ही जादा है तुम्हें deal ले लेने चाहिए James कहता है बoss से में गद्दानी नहीं कर सकता James किसी भी हालत में अपनी integrity maintain करेगा इस तरह का आदमी होता है James ने जो हीरे रखे हो जते है ये हीरे अब इससे ही छीन लेते है ये दोनों जब यहाँ से जा रहे होते है तो James इंग पर जपक पड़ता है जल्दी से इनसे हीरे लेता है और कार में बेटकर आगे चला जाता है इन दोनों को लगता है कि बॉस के पास जाना है पर अभी ने पता चलता है कि James अलग direction में गया है figure out करते है कि इसके uncle के पास से गया होगा movie के first में जब यह सब हो रहा था तब हमने देखा था जेमस और एंजला जब अपने hotel पर आये थे तब हुने देखा था कि वहाँ diamonds नहीं है यह जो diamonds है यह future वाले James लेकर गया है जाकर इलेट के पास आता है इलेट को सब कुछ समझाता है जो diamond इसके पास है यह वो इलेट को दे देता है यह कहता है कि अब मेरा boss वेकरा सब कुछ लोग यहाँ आने वाले है जब वो यहाँ आएंगे तो diamond उसे दे देना इसे एंजला की जान बस सकती है इलेट है diamond छुपा देता है अब हमें दिखता है कि present की James और एंजला आ जाते है जिस तरह से जो सीजे हो रही थी वो वैसे ही होती है जब James का boss Ray वेकरा सब लोग आते है तब वो आते हुए ही एलेट को मारते है एलेट उन्हें diamond देता इसके पहले ही वो unconscious हो गया था James को एंजला को किसी भी हालत में बचाना है तो future वाला James अब बहार आ जाता है हमने देखा था कि Ray को खिडकी से बहार से आवाज आई थी यह आवाज James भी छुपकर सुनता है जैसा हमने पहले देखा था यह gunshot सुनाए देता है पर यह जो gunshot था यह James नहीं चलाया James को एंजला को बचाना है तो खिडकी वर वो गोली चलाता है गोली चलाने के पहले ही इसे ही गोली लग जाती है इसका निशाना चुक जाता है अब यह इंजोर हो चुका है यही गिर जाता है और फिर से ही सीरप इसे खुद पर इंजेक कर लेता है अब जो है second future वाला James था यह फिर से past में आ जाता है past में आ जाने के बाद दिन की शुरुवात थी तब यह पहुच चुका है इसे अब लगता है कि अगर वो एंजला से नहीं मिला तो कोई भी problem नहीं आएगा movie के first में जब एंजला को James बचा रहा था तब हमने देखा था कि वहाँ जाकेट वाला एक लड़का था यह future का ही James था वो एंजला से मिलना बाया इसके कोशिश कर रहा था यह कुछ भी इसका success नहीं हो पाया फिर से हमें रात में यह third वाला future वाला James Elliot के घर पर आया हुआ है यह दिखता है Elliot से बात करता है मैं कुछ भी बदल नहीं सकता Elliot को समझ में नहीं आता James केता है कि मैं अलग future से आया हूँ Elliot उसे motivate करता है कि तुम्हें हर नहीं माननी है तुम्हें इसे बदल सकते हो और तुम्हें try करते रहना है अब हम फिर से देखता है ये रेक को आवाज आती है कि बाहर कोई है अपने आदमे टेरी को बाहर भेचता है ये जो आवाज थी ये थर्ड वाले फ्यूचर में कि जेम्स नहीं की थी टेरी जब जेम्स वो देखता है तो इन दोनों की फाइट होती है जो गोली चली थी इन दोनों के fight में से चली थी जब second वाला future का James जब खिरकी पर गोली चलाने वाला था तब third future में कि James और Terry इन दोनों के fight चल रही थी और इनों ने जो गोली चलाई थी इस James को लग गई थी इसी वज़े से second वाला James एंजला को बचा नहीं पाया था अब में दिखता है कि third time future वाला James अंदर आ जाता है एंजला को उसका boss रे जब मारने वाला था तो ये गोली अपने आप पर ले लेता है इसके boss को बहुत ही बुरा लगता है ये खहता है कि तुम तो अंदर locked थे उसे James को मारना नहीं होता रे अपने आदमियों से बोचता है कि ये कैसे हो गया उसके आदमी फिर रे को ही मारते थे जो डाइमन्स होते है ये रे से वो छीन लेते है और वहाँ से भाग कर चले जाते है James की मर रहा होता है तब उसे रेलाइस होता है कि ये उसकी choice थी एक life के लिए उसने अपनी life दे दी है James की mother को भी मालूम था कि वो मर सकती है क्योंकि James हमेशा ड्रॉक करता रहता था ये वो change करना चाहती थी अगर वो change कर दी थी तो James मर जाता James को बचाने के लिए अपने आपको उसने मरने दिया था यही अप James के साथ हुआ है एंजला को एक अच्छी life मिल सके इसलिए James ने अपने आपका sacrifice कर दिया है मरते मरते James फिर से अपने आपको एक syrup से inject कर लेता है ये करकर वो directly Elliot जब यंग था जब वो scientist था तब उसके पास भोच जाता है इसे वो मरते मरते कहता है कि मुझे तुम ढून लेना अपना नाम वेगरा उसे बता कर जाता है Elliot इसी चीज की बात कर रहा था पास्ट में James उसे मिल कर गया था इसी वज़े से Elliot ने James को गोद लिया था इसके बाद हम face देखते second future में का जो James है जो जाड़ियों में था और जिसे गोली लग गई थी इसके बाद अपने आपको इसने इंजेक कर दिया था यहाँ दो गंशोट सुनता है यानि कि future में का James मरा था और उसका boss Sal मरा था एंजला की चीखे वेगरा उसे सुना नहीं देती एंजला मर गई है ऐसा उसे नहीं लगता अब इस बार अपने आपको इंजेक नहीं करता अगर इस बार वो अपने आपको इंजेक कर लेता तो फिर से पास में चला जाता पर इस बार वो यह नहीं करने वाला वो अब उठ जाता है और एंजला की पास आता है James ने अपनी जो destiny थी यह बदल दी है उसने पुरा future ही बदल दिया है अभी भी उसका बास मर चुका है और जो गुंडों थे रे और टेरी यह चले गए है पर अब एंजला और इसका future सेफ है एक दुसरे के साथ अब रह सकते है James जो करना चाता था अपनी destiny को change यह उसने कर दी है एक अलग सी timeline अब बन जाती है अपने आपको inject करने से जिस loop में वो था अब इससे वो भारा चुका है एंजला और James अब अपनी destiny खुद बनाएंगे यह मुबे हमें बहुत ही important lesson सिखा कर जाती है हमें अपनी life के लिए कभी भी give up नहीं करना चाहिए हमें जो चाहिए इसके लिए हमेशा try करता रहना है हमारे जो destiny है यह कभी भी लिखी नहीं होती किसी भी moment पर हम इसे change कर सकते है यह change करनी की power सिर्फ हमारे decisions पर ही होती है हमें अपना दिमा खुला रख कर सही से सब analyze करकर हमारे decisions लेने चाहिए इससे हमारी पूरी life change हो सकती है इससे एक सही से message के साथ यह movie end हो जाती है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज इस वीडियो को like कर दीजेगा बहुत सारी इसी movies लेकर आदा रहे तो प्लीज चैनल को subscribe कर दीजे और bell notification icon दबाना मत भूलिए मैं फिर से आपके साथ मिलूँगा एक नई movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिये